हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि जो time and work का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, ए किसी काम को 15 दिन में करता है, बी उसी काम को 30 दिन में करता है। ए और बी मिलकर काम करे तो काम कितना दिन में समाप्त होगा। देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। देखिए ए जो है किसी काम को 15 दिन में कर रहा है। देखिए बी जो है उसी काम को 30 दिन में कर रहा है। अब देखिए आपको सबसे पहले कुल काम को निकालना होगा। देखिए कुल काम को निकालने के लिए आपको 15 का और 30 का एलसीएम को निकालना है। देखिए 15 और 30 का एलसीएम जो होगा वह हो जाएगा 30। देखिए जो एलसीएम होगा वही होगा कुल काम। देखिए जैसे ही कुल काम निकल जाएगा, अब आपको व्यक्ति की क्षमता को निकालना होगा। क्षमता को निकालने के लिए आपको 15 से 30 में भाग को लगाना है। देखिए यह लगेगा दो बार में। जैसे मान लीजिए 30 रोटी है और देखिए ए का जो क्षमता है वह है 2, यानी देखिए वह रोज़ के हिसाब से दो दो रोटी को खा रहा है। इसीलिए देखिए ए को ख़त्म करने में 15 दिन लग रहा है। इसी तरह से अब हम लोग बी का भी क्षमता को निकालेंगे। देखिए 30 से 30 में भाग लगाएं तो यह लगेगा एक बार में, यानी देखिए बी का जो क्षमता निकल करके आया वह आया 1, यानी देखिए 30 रोटी है और बी जो है 1 के हिसाब से खा रहा है। इसीलिए देखिए यहाँ पर बी को 30 दिन लग रहा है 30 रोटी को ख़त्म करने में। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में था ए और बी मिलकर काम करे तो काम कितना दिन में समाप्त होगा। देखिए यह दोनों को आपस में मिलाना है। देखिए ए का जो क्षमता है वह है 2 और देखिए बी का जो क्षमता है वह है 1, यानी देखिए यह दोनों मिल जाएंगे तो एक दिन में 3 रोटी को खाएंगे। देखिए यहाँ पर कुल जो रोटी है वह है 30 और देखिए दोनों मिलकर के एक दिन में 3 रोटी को खा रहे हैं। तो देखिए हम लोग 30 में 3 से भाग को लगाएंगे। 3 से 30 को काटे, यह कटेगा 10 बार में, यानी देखिए वह जो काम है दोनों मिल करके 10 दिन में समाप्त कर देंगे।
देखिए यहाँ पर कुल काम को 30 माना गया है। यहाँ पर देखिए आप 30 के जगह कोई भी संख्या मान सकते हैं जो देखिए 15 और 30 से कटता हो। इस बार देखिए हम लोग 30 न मान करके यहाँ पर मानेंगे 60। अब देखिए हम लोग यहाँ पर भी व्यक्ति की क्षमता को निकालेंगे। देखिए 15 से 60 में भाग लगाएं तो यह लगेगा 4 बार में, यानी देखिए ए का जो क्षमता है वह है 4। इसी तरह से देखिए हम लोग यहाँ पर बी का भी क्षमता को निकालेंगे। 30 से 60 में भाग लगाएं, यह लगेगा 2 बार में। वहाँ पर देखिए प्रश्न में था ए और बी मिल करके उस काम को कितना दिन में समाप्त करेंगे। देखिए यहाँ पर ए का क्षमता है 4 और यहाँ पर देखिए बी का क्षमता है 2। यह दोनों को हम लोग आपस में जोड़ेंगे, यह हो जाएगा 6। यानी देखिए ए और बी मिल जाएंगे तो वह एक दिन में 6 रोटी को खाएंगे। देखिए यहाँ पर कुल जो रोटी की संख्या है वह है 60 और एक दिन में 6 के हिसाब से खा रहे हैं। तो देखिए हम लोग 6 से 60 में भाग को लगाएंगे। देखिए यह लगेगा 10 बार में, यानी देखिए 60 रखने पर भी आंसर सेम आ रहा है। यानी देखिए कुल काम जो है अगर आप कुछ भी मान लेते हैं तो आपका आंसर सेम आएगा। देखिए आपको कुल काम वही मानना है जो यह दोनों संख्या से कटता हो। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो time and work का बेसिक लेवल का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।